हाँ तो भाई साहब तिजोरी की चाबी मिल चुकी है और ताला भी खुल चुका है।
MD Irfan became a member.
तो चलो फटाफट से देख लेते हैं लेवल 70 पे कितना मटेरियल लगता है। देखो ये वीडियो बनाने का सिर्फ इतना ही मकसद है कि वन स्टार लेवल वन से लेके सिक्स स्टार लेवल 70 तक में कितना ज़्यादा मटेरियल लेती है ये लड़की, अगर आपको इसको बिल्ड करना है तो। यस, मैंने पहले वीडियो बना दिया है लेवल 60 तक का, आप देख सकते हो। बाकी चलो यहाँ पे देख लेते हैं लेवल 70 तक में कितना मटेरियल लेती है। चलो फटाफट से मैं यहाँ पे सी सी एफ यूज कर रहा हूँ। देखो मेरे पास मटेरियल की कमी है, यू डी टी सी पी की कमी है, तो मैं यहाँ पे सी सी एफ यूज कर रहा हूँ हंड्रेड हंड्रेड परसेंट वाला। और हाँ गोल्ड देख लो, मेरे पास है सिक्सटी नाइन मिलियन गोल्ड, ठीक है। Let's go guys, फटाफट से यहाँ पे कर लेते हैं इसको लेवल अप। ओके, तो यहाँ पे ये हमारा हो गया है इनहेंस। अभी हम इसको करते हैं लेवल अप। और यहाँ पे ब्लैक एंटीमीटर उनतीस हज़ार है। आई थिंक मुझे ना बायोमेट्रिक यूज करना चाहिए, क्योंकि भाई ब्लैक एंटीमीटर बहुत कम है और कभी इमरजेंसी में कोई कैरेक्टर बिल्ड करना हुआ तो गड़बड़ हो जाएगा। तो यस गाइज, फिर से यहाँ पे हम सी सी एफ यूज कर रहे हैं। एक सौ साठ सी सी एफ इस बार लग रहा है और डेढ़ मिलियन का गोल्ड लग रहा है, ठीक है, नाइस। और यहाँ पे बायोमेट्रिक देखो कितना सारा ले रहा है ये, अभी आपको पता चलेगा छः सौ छः सौ पैंतालीस यहाँ से लग रहा है, चार सौ यहाँ से, मतलब एक हज़ार से ऊपर लग रहा है, ठीक है। ओके भाई, बायोमेट्रिक कम ना हो जाए यार। ठीक है, चलो ठीक है। यहाँ पे हम एक बार फिर से सी सी एफ यूज़ कर रहे हैं। दो सौ इकतालीस सी सी एफ इस बार लगा है। और इस बार ब्लैक एंटीमीटर देख लेते हैं कितना लगता है, नौ सौ। ओके ठीक है, ब्लैक एंटीमीटर यूज़ कर लेते हैं, कोई ना, बहुत है, अट्ठाईस हज़ार है, चलो ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पे फिर से हमने यूज किया है सी सी एफ, चार सौ इक्यासी सी सी एफ लगा है और साढ़े चार मिलियन का गोल्ड लगा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक एंटीमीटर लग रहा है ग्यारह सौ अट्ठारह। ओ भाई साहब कतई तगड़ा लग रहा है यार। ओके ओके, फिर यहाँ पे हमने यूज किया सी सी एफ, छः सौ पच्चीस लगा है और छः मिलियन का गोल्ड, ठीक है। और इसके बाद में यहाँ पे ब्लैक एंटीमीटर लग रहा है बारह सौ सत्तावन, ठीक है, कोई बात नहीं, चल जाएगा। और ये लड़की हमारी हो चुकी है लेवल सेवेंटी। अब गियर पे काम करना है, गियर में ज़्यादा लेगा गोल्ड वगैरह, ठीक है। तो चलो फटाफट से गियर देख लेते हैं, normal enhance and relay enhance. और ये देखो भाई साहब नाइन, और इसके बाद में ओहो ठीक है नाइस, वन आ गया, बहुत अच्छा। उन्नीस नहीं यार, थोड़ा कम कर दे भाई, भाई ट्वेंटी वन, भाई कम बोल रहा हूँ, हाँ ऐसा होता है कम, थ्री थ्री आ गया, ठीक है। ओके ठीक है, एक गियर हो गया। एंड सेकंड गियर देख लेते हैं, सेवन, नाइस, कोई बात नहीं, तेरह चल जाएगा, ठीक है ठीक है। दस ये भी चल जाएगा, कोई बात नहीं है। थ्री, ओ नाइस, ओपी गाइज, ओ भाई साहब ट्वेंटी आ गया, ये थोड़ा सा ज़्यादा हो गया यार, मतलब ठीक है कोई बात नहीं, सह लेंगे थोड़ा सा। और हाँ <laughs> यू डी टी सी पी भी आप देख सकते हो, <clears throat> आज लाइव स्ट्रीम में नहीं किया यार, सॉरी। एंड हाँ वीडियो में फेस कैम भी नहीं बनाया, पिछले वाले वीडियो में थोड़ा सा बिजी था और थोड़ा सा <clears throat> आवाज़ से भी लग रहा होगा, ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ पे नाइन तक आया है, सही है, कोई बात नहीं, लास्ट में नाइन आया था। वन, ओके नाइस, बारह, यार ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, चौदह, नहीं थोड़ा कम करो, सात, यस हाफ कर दिया एकदम से। <laughs> भाई ट्वेंटी नाइन, अबे यार let's go guys, complete हो चुका है हमारा गियर। बाकी यहाँ पे देख सकते हो मैंने इसको उरूज वगैरह नहीं दिए हैं, तो चलो फटाफट से दे देते हैं। Attack speed and critical rate, critical damage और डॉज भी नहीं है, ठीक है। तो अभी हम एक काम करते हैं, फटाफट से इसको उरू दे देते हैं, क्रिटिकल रेट क्रिटिकल डैमेज का। एनर्जी अटैक वाला दे दिया मैंने, एनर्जी अटैक की कैरेक्टर है ये।
क्रिटिकल रेट का दे देते हैं पहले, ठीक है, क्रिटिकल रेट और डॉज भी देना। देखो डॉज इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये पीवीपी वाली कैरेक्टर है, तो इसको हम डॉज दे देते हैं एक, हर स्लॉट में एक दे देंगे, देखते हैं कितना होता है। और हाँ बाकी क्रिटिकल रेट पचहत्तर परसेंट, एक मिनट, इसके क्रिटिकल कहीं पे बढ़ेगा? क्रिटिकल रेट लाइक स्किल में तो बढ़ना चाहिए शायद से, थ्री स्किल में या कौन से स्किल में। यहाँ पे एक्युमुलेशन है फाइव स्किल में, all attack all speed by पाँच परसेंट, क्रिटिकल रेट बाई पैंतीस परसेंट, तो यहाँ से क्रिटिकल रेट बढ़ रहा है। तो एक काम करते हैं, पहले हम क्रिटिकल डैमेज बढ़ा लेते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ ऑब्लेक्स या फिर सीटीपी में क्या मिलेगा, अथॉरिटी में क्या मिलेगा देख लेते हैं। ग्रीड में क्या मिलता है, इग्नोर डॉज मिलता है। अथॉरिटी में क्या मिलता है, अबे अथॉरिटी तो है ही ना हम पे, ठीक है कोई बात नहीं, हम जुगाड़ कर लेंगे अथॉरिटी का, टेंशन मतलब। कल सी टी पी यानी कि डिस्काउंट आने वाला है, हम उठा लेंगे कहीं से <laughs> किसी का छीन लेंगे सी टी पी, लेकिन चेक तो करेंगे भाई, बढ़िया से चेक करेंगे, टेस्टिंग करेंगे, आपको बताएंगे इसको बिल्ड करना है या नहीं करना है, क्योंकि ये बहुत महंगी कैरेक्टर है, मतलब नेटिव टीयर थ्री है तो काफ़ी ज़्यादा मटेरियल। अबे भाई अथॉरिटी नहीं है मेरे पास, क्या हो रहा है यहाँ पे? ठीक है होगा होगा कहीं पे तो होगा भाई, अथॉरिटी कहीं तो हो। ओके यहाँ पे है क्रिटिकल डैमेज, ओके ठीक है, क्रिटिकल डैमेज अथॉरिटी से मिल जाता है, तो क्रिटिकल डैमेज की बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है। अभी हम एक काम करते हैं, इसको क्रिटिकल रेट वाला ही दे देते हैं पहले, सेवेंटी तक हो गया है, यहाँ पे देते हैं क्रिटिकल रेट और उसके बाद में डॉज, ठीक है, लेस को क्रिटिकल रेट सेवेंटी हो गया था। अभी यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं कितना हुआ, क्योंकि ओवर कैप हो जाएगा तो फ़ायदा नहीं। ओके सेवेंटी फाइव हो गया, ठीक है। अभी हमको देना पड़ेगा डॉज, इसी वाले में दे दें एक डॉज, या फिर चलो दे देते हैं, इसी में दे देते हैं डॉज। अब हमको ना एच पी एच पी लगाना है और डॉज डॉज लगाना है, ठीक है। पहले हम डॉज एक लगा लेते हैं यहाँ पे और एच पी लगा लेते हैं, क्योंकि यार ये पी पी वाली कैरेक्टर है तो एच पी तो चाहिए भाई। एच पी का वैसे ओडिन ब्लेसिंग मैं लगा सकता हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, एच पी का ओडिन ब्लेसिंग होना भी चाहिए, मेरे पास है नहीं, ठीक है। <laughs> एच पी का ओडिन ब्लेसिंग आप लगा सकते हो अगर आपके पास में है, ठीक है। Okay H P H P and dodge कितना हुआ, पचहत्तर हो गया, नहीं हुआ अभी नहीं हुआ। अरे भाई चौवन भाई सब डॉज ज़्यादा देना पड़ेगा यार, सिट मैन, ठीक है। डॉज यहाँ पे हम दे देते हैं एक और, कहाँ गया, ये वाले में है, ओके ठीक है। चलो ये देखो एम्पलीफाई नहीं है, अरे भाई पूरा हो गया ख़त्म भाई साहब, डॉज कम पड़ रहा है यार। आ, ये क्या था, क्रिटिकल रेट एक डॉ एक लगा सकते हैं यहाँ पे डॉज, या फिर ठीक है रहने देते हैं अभी फ़िलहाल के लिए रहने देते हैं, कोई ना। क्रिटिकल रेट लगाना ज़रूरी नहीं था वैसे, एच पी एच पी लगा देते और डॉज लगा देते तो ज़्यादा बेटर रहता। हाँ क्योंकि क्रिटिकल रेट उधर से मिल रहा है ना, बट कोई बात नहीं, दे दिया तो दे दिया, ठीक है। आप लोग गलती मत करना, मैंने कर दिया।
और भाई साहब ये देख सकते हो रैंक फोर, भाई यार इसका कुछ हो जाता तो मज़ा आ जाता है। इसका मटेरियल भाई टिकट भी यूज़ नहीं होता है। पावर फिंगर हेल्थ लगा लिया मैंने और आर्टिफैक्ट नहीं है जो कि मिल जाएगा बहुत जल्दी, क्योंकि स्टेज टेन पे इसके फ्री में मिल जाता है फोर स्टार का आर्टिफैक्ट, ठीक। तो अभी हम उसका जुगाड़ कर लेंगे दो एक दिन में। बाकी guard break immunity, recovery and invincibility वाला ऑब्लिक्स लगाया मैंने। अभी मैं आपको दिखाऊं कोई परफॉर्मेंस एक दो मैच खेल के, चलो एक झलक मैं आपको दिखा देता हूँ, बाकी सीटीपी से मैं आपको दिखा दूंगा। अभी तो ये बिल्ड वीडियो है तो इसमें इतना ज़्यादा फोकस नहीं करते गेम प्ले में, ठीक है। पहले हम यहाँ पे एक मैच खेल लेते हैं, फ्रेंडली मैच कर लेते हैं। चलो अपने लेवल के बंदों से खेल लेते हैं। अलायंस में कौन है, डी राज भाई, चलो दिव्यांशु भाई के खिलाफ खेल लेते हैं। सिल्वर सर्फर, एडम एंड यहाँ पे है स्पाइडरमैन, और इसको हम लगा लेते हैं यहाँ पे एडम और ये, ठीक है कोई बात नहीं, ये मेडलिन भी देगी इसको रिमूव ऑल डिबफ, कोई बात नहीं। हाँ यहाँ पे अगर थेनोस का लीडरशिप लगाते हैं ना तो शायद थोड़ा ज़्यादा बेटर। चलो लगा ही लेते हैं यार, क्या मतलब लगाते तो है तो लगा लेते हैं ना, क्या दिक्कत है भाई, ठीक है। हालांकि देखो मेरा थेनोस पी पी वाला नहीं है, रेज के साथ में है, बट कोई ना, थोड़ा सा देख लेंगे एक बार एक मैच। हमको तो देखना है black swan का परफॉर्मेंस, तो थेनोस से क्या लेना देना है, कुछ भी हो उस पर, मतलब हाँ उसको उसका बस लीडरशिप चाहिए और क्या। और जैसे ही हमारा काम हो जाएगा हम इसको निपटा देंगे। चलो भाई आओ भाई, अरे इसको मारना नहीं, ए, ए, अच्छा, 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 हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। वही मैं बोलने वाला था कि इसको मारना नहीं भाई, मारना क्या कर रही है लड़की, डैमेज कम पड़ रहा है क्या भाई। एक तो दिव्यांशु भाई ने रिफाइनमेंट लगाया एडम पे, कौन लगाता है भाई रिफाइनमेंट, कुछ भी मतलब कोई भी सीटीपी लगा के आ जाते हैं लोग। ओ भाई साहब देख रहे हो ऑब्लिक्स के नहीं, एडम को भाई साहब क्या कर रही है ये, ये रिफाइनमेंट वाला एडम है भाई, नहीं तो मर जाता। ओ माय गॉड, एक मैच और देखना पड़ेगा, मतलब दूसरे बंदे के खिलाफ भाई, ये रिफाइनमेंट वाले एडम के खिलाफ भाई देख रहे हो हमारा एडम नहीं मार पा रहा, बताओ इतना तगड़ा है रिफाइनमेंट वाला एडम। हाँ मतलब अगर सर्वाइबिलिटी के लिए चाहिए तो रिफाइनमेंट दे सकते हो। हालांकि देखो दिव्यांशु भाई का ना आईडी बढ़िया है, कहने का मतलब ये है कि कार्ड इफेक्ट बढ़िया है, एचपी वगैरह बहुत अच्छा है, पचास परसेंट से ऊपर है, तो कार्ड पे भी डिपेंड करता है। सत्यम बाबू के खिलाफ खेल लेते हैं। ओके यहाँ पे है ऐसे, ओह चलो देख लेते हैं सिल्वर सर्फर के खिलाफ इसका क्या होता है परफॉर्मेंस, मतलब क्या ये सिल्वर सर्फर को मार पाएगी या नहीं मार पाएगी। Let's go देखते हैं इस बार क्या होता है। भाई थेनोस चाचा तू तू मार मत, डैमेज देगा तो उसका एक्टिव हो जाएगा वो स्टील वाला प्रो, क्या नाम है, हाँ ठीक है ओके ग्रिड वाला proc. Yes let's go let's go and two skill, yes three skill में जा। ऑटो पे चल रहा भाई लोग, ऑटो पे चल रहा है एकदम से। अगर मैं मैनुअल करूँ तो आतंक तबाही भाई। एक बार मैनुअल करके दिखा देता हूँ, एक लास्ट मैच मैनुअल करके दिखा देता हूँ, उसके बाद वीडियो को बंद करते हैं, ठीक है। बाकी प्रॉपर वीडियो आएगा इस पर डेडिकेटेड एकदम से पीवीपी वाला। ओके सीटीपी के साथ में, अभी तो ऑब्लेक्स है इनविंसिबिलिटी वाला, जो ज़बरदस्ती मैं इसको अच्छा नहीं बना रहा हूँ। बाकी हाँ बस ऐसे ही खेल ले खेल ले रहे हैं, मतलब होता है ना लोग बोलते हैं भाई ऑटो पे ही क्यों दिखाया, मैनुअल पे क्यों नहीं दिखाया, चलो दिखा देते हैं। एंड वो तेरी भैंस की पूंछ मार दिया। एंड फोर थ्री और टू, ओ भाई टू दबाने से पहले ही मर गई। और इसका ये एक्टिव हो गया था, क्या नाम है, ग्रिड का ये है ना। ओ भाई इग्नोर, भाई अथॉरिटी है भाई सामने, भाई अथॉरिटी है सामने। ओ माय गॉड। तो भाई लोग देख लिया आपने परफॉर्मेंस एक बार मैनुअल पे और बाकी बार ऑटो पे। आई होप कि आपको थोड़ा बहुत समझ में आ गया होगा, बाकी अगर नहीं समझ में आया तो टेंशन मत लो। एंड हाँ, पिछला वाला भी वीडियो देख लेना, लेवल सिक्सटी पे कितना मटेरियल लिया था इसने और अभी जो लेवल सेवेंटी पे लिया है, दोनों को कंबाइन कर लेना, आपको पता चल जाएगा कितना मटेरियल लेगी ये लेवल सेवेंटी होने में। ठीक है, ओके बाय बाय।